नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चाल में फिर से एक बार मैं हूँ आपकी वही अंजली दोस्ती एक वो एहसास होता है जो अंजाने लोगों को भी पास लाता है जो हर पल साथ दे वही दोस कहलाता है वरना तो अपना साया भी साथ छोड़ जाता है जो हाँ आपने साय सुना हम आज की डेली राज़ी फलकी बात कर रहे हैं सिबसे बहले हाल जिनका बाचे है या अनिवर्सरी है उनको मेरी तरह से छेर सारी कुटविशिस तो चलिए अब शिरू करते है जब समय का तमाचा पड़ता है तो कोई फकीर तो कोई बादशा बन जाता है जब आप एक कठी दोर से गुजरती है जब हर कोई आपका विरोवतिन नहीं लगता है जब आपको लगता है कि आप एक मिनट भी सहन नहीं कर सकते तो उस वक्त कभी हार मत मानना क्योंकि यहीं वो समय और स्थार है जब आपका अच्छा समय शिरू होगा जिन्दगी के बदल जाने में कभी भी वक्त नहीं लगता कभी कभी वक्त बदल जाने में पूरी जिन्दगी लग जाती है व्यक्ति जो चाहिए बन सकता है अगर विश्वास के साथ इच्छित वस्थू पर चिंतन करे मुश्किल वक्त दुनिया का सबसे बड़ा जादुगर है जो एक पल में आपके चाहने वालों के चहरे से नकाब हटा देता है जो अपने भविश्य को अनंदमी बनाना चाहता है तो उसे अपने वर्तमान समय को बरबाद नहीं करना चाहिए आपको भी अपने वर्तमान समय को बरबाद नहीं करना चाहिए खाली मत बैठे रहिए, कुछ न कुछ करते जाए और निश्चित ही चीट आपकी होगी तो चलिए हम बात कर लेते हैं आज की डेली राशी फल की बारे में सबसे पहले में आपको बता दूँ कि आज आपके लिए शुबर रंक रहने वाला है गुलाबी और शुब आंक रहेगा तीन आज स्टूरंस भी जोरान अपनी शिच्छा की क्षेत्र में अभूत पूर प्रदशन कर पाएंगे इसलिए इस समय सुसराल पक्ष से सहयोग भी मिलेगा अच्छा है कि आपको काम्याभी मिले हर तरह की क्षेत्रों में आपका सहयोग भी सरहनी यही रहेगा हर तरह की सुखसवितों का उपभोग करने का अफसर भी मिलने वाला है आज इस समय संतान पक्ष को लेकर आप थोड़ी दुखी हो सकते हैं धान धान्य अचल संपत्ती को लेकर सितियां थोड़ी टैशन वाली होगी इसलिए ऐसे में साफधानी बर्तनी होगी आज जी कारेभार अधिक होने से शारेदिक और मांसी ग्रूप से ठकान अनुभब कर सकते हैं गुस्य पर काबू रखेगा कारेशेतरे में जो सह कर्मी है उनसे विवाद हो सकता है इसलिए आपको चाहिए कि आप अपने आपको काबू में रखे तो बैठर रहेगा आज जो है आप अपने काम को बहतरीन तरीके से अंजाम तक पहुंचा ही देंगे क्योंकि इसमें आप कुशल हैं कुछ मामलों में आपको आप प्रतिशित लाब भी मिल सकता है ऐसे संकेत आपके सितारे क्या रहे हैं जो आपने सूचा भी नहीं होगा आज आपको वो भी मिल सकता है जेवन के दोड में कभी-कभी व्यक्ति अपने जीवन के लक्ष को भूल जाया करता है आज उसे लक्ष को जानने का आपको प्रयास करना चाहिए और साथ ही में उसमर अगरसर भी होना चाहिए यानि वो उस पर काम करना शुरू कर दियो और आगे बढ़ते जाएगे अगर आर्थे के रोब से सिद्य अनिकोल नहीं है तो वो जल्दी ही नॉर्मल होती चली जाएगी बस आपको जो है अपने आप पर और भगवान पर भरूसा रखना है अगर आब ऐसा करेंगे तो निश्चित ही सफलता आपके हाथ लग पाएगी इसे के साथ ही आज किसी काम के अचानक बन जाने से आपको विजे हासिल हो सकती है ऐसे फीलिंग आएगी समी आनंद में आनंद दायक वितीत होगा साथ ही किसी प्रभावशाली व्यक्ति का आज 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 को सहयोग मिलेगा मनो बल आपका बढ़ सकता है आज दुपहर के बाद किसी योजना के विफल होने से कुछ तनाव की सितिया उत्पन हो सकती है इसलिए जो भी आज अपने काम करना है वो आज सुबह कर लीजी दुपहर से पहले पहले वो ज़्यादा बढ़िया रहेगा क्योंकि ग्रहों की चाल जब बदलती है तो सब बदल जाता है इसलिए दुपहर से पहले अपना जो मीन और इंपॉरनन काम है वो सुबहर कर लीजीगा आज जो है आपका सभाव में कुछ गुसा और चिट्रापन देखने को मिल सकता है किसे के गलत सलाह भी आपके लिए नुक्सान दाइक सावित हो सकती है आज का दिन आपके लिए खुद कुछ परिसितियों से बचाने के लिए प्रयास करना चाहिए आज आज आपको खुद जादा मेहनत करने पड़ेगी जिन परिसितियों में जिन हालातों में आप ढलने का प्रयास करेंगे वे आपके अनकूल हो सकती है आज अपनी पसंद के किसी काम में आज अपनी उर्जा को जाया कीजेगा कोई रिकावट आ रही है तो वह के वर आपकी आत्म विश्वास की कमी है इसलिए आज आपको सेल्फ कॉन्फिदेंस बना कर रखना होगा अपने आप पर भरुसा करें थोड़ा सा रिस्क लेना आपके लिए आज फाइदे मन साबित हो सकता है बलकि ये रिस्क जो है आपको तीन गुना फाइदा दलवा सकता है इसलिए रिस्क लेने से पीछे मत हटिएगा आज जरूरत मन्दों और बजरुगों की सिवा में आपका ज़्यादा समय बेच सकता है ये तो बहुत इच्छी बात है अगर अपने पेरेंस के साथ दादा दादी के साथ समय स्पेंट करेंगे तो सच में उनके दिल को बहुत ही सुकुन मिलेगा ऐसा जरूर कीजेगा आज के दिन समय में पॉजिटिव परिवर्टन आ रहा है परिवार में किसी भी वहाँ योग के व्यक्ति के लिए अच्छा रिष्टा आने पर घर में बहुत ही खुशी का महौल भी बन जाएगा जिसे घर का महौल खुश्टुमा रहेगा घर के किसी बुजर्ग के स्वास्तों को लेकर कोई चिंता आज जो तपन हो सकती है साथ इसाथ में किसी नजदी के रिष्टेदार की वज़ा से धन सर रिलेट को नुकसान होने की भी संभावना नजर आ रही है चलिए बात करते हैं आज की बिजनस और करिर की तो बिजनस और करिर में आज खर्चों के साथ-साथ आपके इंकम की भी स्थिती बनी रहेगी इसलिए किसी भी प्रकार की चिंता फिजूल की मत कीज़ेगा जो नौकरी बेशा लोग हैं उनके लिए कुछ ट्रांस्वर समंधी काम बन सकते हैं जिसमें तरक्की भी सुनिश्चित है आपकी आज जौब के लिए दिन अनकूल कहा जा सकता है अज आपको कोई बंचहा काम अपने आप हो सकता है हो सकता है कि वो काम हो जाए जिसका आपने कभी अनुमान ही ना लगाया हो वहीं आज वेविसाय में अधीनस्त करमचारियों के बीच में प्रभाव बना रहेगा और बिजनस में उत्पादन की क्षमता में भी आज बडोत्री हो सकती है लेकिन हाँ किसी प्रकार के माल की हानी होने की संभावना लग रही है थोड़ा आज आज आपको चुकनना रहेगा चुकनना रहने से आप जो हैं काफी आपको चीजें पता लगेगी कि कौन आपकी हक में है और कौन आपकी हक में नहीं है इस बात का आज आज आपको ध्यान रखना है अपने विचारों को व्यक्त करी ठीक धंक सी अगर नया आज बिजनस शुरू करने का मन बना ही लिया है तो आप उसे शुरू कर दीज़े आपको लाब जल्दी ही मिलने वाला है धन लाब की उची दफसर मिलेंगी आपको वो किसी भी रूप में मिल सकते हैं अगर आज के दिन आप कही जगा पर इन्वेस्ट करना चाहते हैं इस पैशली सोना चांदी इस इन सब चीज़ों में तो आपको आने वाले दिनों में फायदा होगा लेकिन याद रिखे इन चीज़ों का जल्दी फायदा नहीं होता अगर आप इन शेर्ट को इन सब चीज़ों को काफे देर तक रख सकते हैं तो तभी आप इन्वेस्ट कीज़ेगा वन्ना आप इन्वेस्ट ना करें तो बेटर रहेगा तो चलिए बागे बढ़ते और बाग करते हैं आज की लव लाइफ के बारे में तो दिवन साथी और परिवार के लोगों का जो पूरा सहयोग मिलने वाला है फिजूल के प्रेम सबंदों में आपकी विपार और धन दोनों की हानी हो सकती है बल्कि प्यार जो होता है उसमें ये सब चीज़े नहीं होते हैं बल्कि अपने आपका दोनों का विश्वास होता है प्रेम होता है इसलिए आप सोची समझिए कि कोई कोई दूसरा व्यक्ति आपका फैदा तो नहीं उठा रहा इसी के साथ ही आजाब को अपने परिवार के साथ है वक्त बिताने का मौका मिलेगा और इसका भरपूर अनन्द लें कुझे दोसों से धूरी बना सकते हैं आजाब साथ ही में जीवन साथ ही के साथ अपका दिन बहुत बढ़ियां बीच सकता है रिष्टों में कोई भी फैसला भविश्य को ध्यान में रख करकने तो नतीजा अच्छा निकलेगा ज़द बाजी में किसी भी प्रकार के रिष्टे को तोड़ने की आप सलाह मत लिजे किसी से और मत तोड़ेगा आज जो है आपकी लव लाइफ पर ये भी कहा जा रहा है कि आज घर में खुश्य का महौल तो बनेगा जिसका जो शिरे आपकी जीवन साथ ही को जाएगा किसी नए महमान के आगमन की स्तिया बनी हुई है किसी विप्रित लंगी मित्र के वज़ा से संकर में भी आप मिजब कुछ लोग पढ़ सकते हैं इस बात का विशीश रुप से ध्यान लखना होगा चलिए बात करते हैं आज के स्वास्तिक के बारे में जस्वास से कहता है कि पेट से related कोई दिक्कतें आ सकती है, परिशान कर सकती है, हलका और सपच्चिय भोजन करें, इसपाशलि अच खिचटी खाएं तो बैटर रहेगा, वहीं आज आज आपको सिर्धत जैसे परिशानियां भी आपको हो सकती है, सिर्धत अगर हो रही है तो इसका कारण आपकी नींद की कमी है, नींद की कमी को पूरा किजियो और देरा तक जो है आप टीवी और मबाल से आप दूर रही तो बैटर रहेगा, अज आपको वारल इंफेक्शन जैसे कोई समस्या भी फील हो सकती है, लगिन अगर आप अपना ध्यान लखेंगे तो अज आपको बचना होगा, तो अपने सहत का आज आपको ध्यान लखता है, चलिए बात करते हैं आज की विशीश उपाई के बारे में, तो आज आपके लिए जो है विशीश उपाई ये रहेगा, कि आज आपको जो है भगवान गनेशी को धूर वा चड़ाना चाहिए, और